वाह चुनाव आयोग, वाह, क्या निर्णय देते हैं आप। पहले आपने कहा कि शिवसेना पार्टी एकनाथ शिंदे की है, चुनाव चिन्ह धनुष बाण एकनाथ शिंदे का है। अभी अभी आपने कहा कि राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी अजीत पवार की है और जो उनका घड़ी का चुनाव चिन्ह है वो अजीत पवार का है। मतलब दोनों ही फैसलों में आपने कितनी सच्चाई प्रकट की है देश की जनता के सामने आ गया। पूरे देश को पता है कि शिवसेना आदरणीय उद्धव ठाकरे जी की है। जबरदस्ती धोखे से, छल से छीन लिया गया। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी शरद पवार जी ने बनाई 1999 में। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी की कांग्रेस पार्टी के साथ सरकार चली जिसमें अजीत दादा पवार मंत्री बने। पूरे भारत को पता है, पूरे Maharashtra को पता है कि राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी शरद पवार जी की है। कुछ लोग उनमें से टूट कर गए हैं, लेकिन वाह चुनाव आयोग वाह, आपने कह दिया कि यह पार्टी अजीत पवार की है, यह चुनाव चिन्ह अजीत पवार का है। कोई बात नहीं, यह निर्णय हम सबको पहले से पता था। आप और कर भी क्या सकते हैं? जो आपके आला कमान ऊपर बैठे हैं, जो आदेश आपको देते हैं, आप वही मानते हैं। नाम आपका चुनाव आयोग है, लेकिन आप काम करते हैं सरकार के अधीन। कोई बात नहीं, आदरणीय सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा अभी खुला है। जैसे हम सुप्रीम कोर्ट गए हैं वैसे आदरणीय पवार साहब भी जाएंगे। लेकिन इस देश में अब लोकतंत्र बचा नहीं, हम नहीं, आदरणीय सुप्रीम कोर्ट कह रहे हैं। और सुप्रीम कोर्ट फैसला जरूर देंगे, थोड़ा समय लगेगा, लेकिन शिवसेना को भी न्याय मिलेगा, राष्ट्रवादी को भी न्याय मिलेगा और भारतीय जनता पार्टी के अहंकार का अंत होगा।